Hello everyone, welcome to Vidyashri Academy. I hope you are doing well. आज हम पढ़ने वाले हैं 20 जनवरी का Current affair. Current affair की शुरुआत आज के थॉट से करते हैं। आज का थॉट है, डर मुझे भी लगता था फासला देखकर, लेकिन मैं बढ़ती गई रास्ता देखकर, खुद ब खुद नज़दीक आती गई मेरी मंजिल मेरा हौसला देखकर। तो चाहे कुछ भी हो जाए, हमेशा आगे बढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए, एक ना एक दिन आपको आपकी मंजिल ज़रूर मिलेगी। फर्स्ट क्वेश्चन है एससीओ के बारे में। जो एससीओ है ये क्या कहलाता है? संघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन। तो संघाई सहयोग संगठन के किस के वर्ष 2023 का जो सुखर शिखर सम्मेलन है वो कहाँ होने वाला है, मतलब इसकी अध्यक्षता कौन करने वाला है? तो जो संघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन है इसकी अध्यक्षता करने वाला है 2023 में भारत। तो जैसे जी ट्वेंटी की जो 2023 में अध्यक्षता है वो भारत के पास है, उसी तरह एससीओ जो है एससीओ की अध्यक्षता भी 2023 में भारत को मिली है। अब देखिए एससीओ के बारे में बात है तो सबसे पहले 1996 में एससीओ कॉपरेशन जो बना था वो एससीओ 5 के नाम से बना था। इसके बाद 2001 में इसका नाम क्या पड़ा? संघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, संघाई सहयोग संगठन पड़ा। आईएएस में एक क्वेश्चन पूछा गया है यूपीएससी के एग्जाम में कि जो एससीओ है इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है, उसमें फर्स्ट ऑप्शन दिया था संघाई। बहुत सारे लोगों ने इसका नाम देखकर संघाई ही आंसर किया, लेकिन ऐसा नहीं है। जो एससीओ है एससीओ का मुख्यालय बीजिंग में है। ये थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है, इसलिए ये क्वेश्चन पूछा गया था, तो याद रखिएगा। और अभी वर्तमान में एससीओ काफ़ी चर्चा में था क्योंकि जो ईरान है एससीओ का नौवां सदस्य बना है। तो आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि एससीओ में वर्तमान में कितने देश हैं, तो आंसर होगा 9 देश हैं। ये नवीनतम देश है। भारत और पाकिस्तान भी एससीओ के मेंबर हैं, तो यस, भारत और पाकिस्तान एससीओ के मेंबर हैं। 2017 में भारत और पाकिस्तान दोनों देशों ने क्या की, क्या किया था? एससीओ को ज्वाइन किया था। तो याद रखिएगा, इतने सारे फैक्ट आपको संघाई सहयोग संगठन के बारे में पता होने चाहिए। 2023 में इसकी अध्यक्षता कौन कर रहा है? हमारा प्यारा भारत देश कर रहा है। सेकंड क्वेश्चन है, ब्रांड फाइनेंस की वैश्विक IT brand सूची 2023 के अनुसार भारत में कौन सी IT company शीर्ष 3 में स्थान प्राप्त किया है? तो इसमें जो सेकंड और थर्ड रैंक आया है वो भारतीय कंपनी का आया है। कौन कौन सी है? सेकंड कंपनी है टीसीएस। टीसीएस का आप सभी ने नाम सुना होगा, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज। और जो थर्ड नंबर पे आई है वो आई है कौन सी कंपनी? वो है इन्फोसिस। क्या आप बता सकते हैं इन्फोसिस और ऋषि सुनक का क्या संबंध है? तो जो इन्फोसिस कंपनी की जो हेड हैं, उनके जो हस्बैंड हैं वो ही ऋषि सुनक हैं। तो याद रखिएगा, इसीलिए ऋषि ऋषि सुनक का संबंध भारत से है। और वर्तमान में ऋषि सुनक कौन है? तो वो कौन है? ब्रिटेन के पीएम हैं। ये भी आपको पता होना चाहिए। तो ये जो क्वेश्चन था कि ब्रॉड फाइनेंस की वैश्विक IT brand सूची में दो कंपनी कौन कौन सी है? टीसीएस और इन्फोसिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोलंबिया विश्वविद्यालय के दो सौ अड़सठ वर्ष के इतिहास में पहली बार किसी महिला को वहां का अध्यक्ष बनाया गया है। कोलंबिया विश्वविद्यालय काफ़ी चर्चित और नामदर्ज विश्वविद्यालय है। तो यहाँ की जो पहली बार हेड बनी है वो बनी है मिनोचे शाफिक। ये नाम आपको याद रखना है। कुछ दिन पहले हमने डिस्कस किया था कि जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी है उसकी जो चेयरमैन थी वो भी पहली बार कोई महिला बनी थी। तो जब भी कोई महिला पहली बार किसी पद को प्राप्त करती है तो वो काफ़ी चर्चा में रहता है और इसकी तो हिस्ट्री भी काफ़ी पुरानी है। 268 इयर्स बहुत होते हैं, अभी तक किसी भी महिला को महिला अध्यक्ष नहीं बनाया गया था। तो मिनेचे शाफिक जो हैं वो कौन बनी है? कोलंबिया यूनिवर्सिटी की हेड बनी है। अब बात आती है डब्ल्यूटीओ की। तो डब्ल्यूटीओ डब्ल्यूटीओ एक ऐसा संगठन है जिसकी जिसकी पहली बार कोई महिला हेड बनी है। अब बात डब्ल्यूटीओ की आई है तो डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय क्या है? वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। और इसकी जो अध्यक्ष हैं वो कौन है? नागोजी ओंकाला एबेला। ये नाम भी आपको याद रखना है। तो डब्ल्यूटीओ की हेड बनी है। अब सेबी, सेबी का फुल फॉर्म क्या होता है? Security exchange board of India. SEBI की भी जो प्रमुख हैं वो पहली बार कोई महिला बनी है, उनका नाम क्या है? उनका नाम है माधवी पुरी बुच। ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है। सीएसआईआर जो है, सीएसआईआर की पहली बार कोई महिला अध्यक्ष बनी है, उनका नाम है नल्ला थम्बी, नल्ला थम्बी करके उनका नाम है। तो ये नाम भी आपको याद रखना है। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। फिर किसके द्वारा प्रति तीन ट्रिलियन डॉलर अनलॉक की पहली the giving to amplify earth action शुरुआत की गई है? अब ये क्या है आप इसे समझ लीजिए। हमने डिस्कस किया था कि जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की जो बैठक हो रही है वो कहाँ पर हो रही है? अठारहवें नंबर की बैठक दावोस में हो रही है। तो उसी में ऐसी घोषणा की गई है कि तीन ट्रिलियन अनलॉक करने के लिए, मतलब the giving to amplify earth action के लिए पैसा दिया जाएगा। तो ये शुरुआत किसने की है? तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने की है। और ये क्यों ऐसी सहायता दी जा रही है? ताकि नेट ज़ीरो एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन के लिए नेट कार्बन ज़ीरो हो और जो पर्यावरण का विनाश है इसको रोका जा सके और जैव विविधता को बढ़ावा दे सके। तो इंडिया में कौन सहायता कर रहा है? तो एच सी एल कंपनी की जो हेड है रोशनी नाडर, उन्होंने क्या है इसमें सहायता देने के लिए बोला है। तो इस पहल को आपको थोड़ा याद रखना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रधानमंत्री के पद से इस्तीफा देने वाली जो जेसिंडा अर्डर्न है उनका संबंध किस देश से है? तो जेसिंडा अर्डर्न आपको सभी को पता होगा, न्यूजीलैंड की ये प्राइम मिनिस्टर थी और इन्होंने क्या है 2022 में इनकी नियुक्ति हुई थी और अभी इन्होंने इस्तीफा दे दिया है और इन्होंने घोषणा की है कि अब ये पुनः प्रधानमंत्री के पद के लिए दावेदार नहीं होंगी, लेकिन इनका विश्वास है कि जो इनकी पार्टी है वही जीतेगी। तो न्यूजीलैंड की जो कैपिटल है वो क्या है? वेलिंगटन। और जेसिंडा अर्डर्न इनका काफ़ी नाम रहा है क्योंकि इन्होंने कोविड नाइन्टीन को कोविड नाइन्टीन के दौरान काफ़ी अच्छे से वहाँ की जो व्यवस्था थी उसको हैंडल किया है और काफ़ी अच्छे से इन्होंने अपने पद को संभाला था। वर्तमान में इस्तीफा देने के कारण ये काफ़ी चर्चा में रही हैं। फिर एम एस एन ग्रुप द्वारा हाल ही में कैंसर के किस प्रकार की जेनेरिक दवा पाल्वोसिक पाल्वोसिक्लब को लॉन्च किया गया है? तो ये ब्रेस्ट कैंसर की दवा है। ये ब्रेस्ट कैंसर महिलाओं में बहुत अधिक होता है, तो इसके लिए जेनेरिक दवा। आप जानते हैं, थोड़ा सा कैंसर के बारे में समझ लीजिए कि कैंसर क्या होता है। देखिए, कैंसर कोई ऐसी बीमारी नहीं है कि जो छूने से हो जाएगी। कैंसर का मतलब क्या होता है, जो सेल होती हैं उनमें जब अनकंट्रोल ग्रोथ होने लगती है तो क्या क्या कहा जाता है इसे, सेल में अनियमित होने वाली वृद्धि ही कैंसर कहलाती है। कैंसर रोकथाम दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 4 नवंबर को मनाया जाता है जागरूकता के लिए। और कैंसर की जो स्टडी कहलाती है वो क्या कहलाती है? ऑन्कोलॉजी कहलाती है। तो अभी कुछ दिन पहले हमने डिस्कस किया था कि जो सर्वाइकल कैंसर होता है वो सर्वाइकल कैंसर की जो दवाई है वो अभी लॉन्च की गई थी, उसका नाम अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। तो आपसे ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है यहाँ पर, अभी क्या हुआ है, जो ब्रेस्ट कैंसर है तो ब्रेस्ट कैंसर के लिए एक जेनेरिक दवा बनाई है। देखिए जो कैंसर है, कैंसर से बहुत अधिक मृत्यु इसलिए होती है क्योंकि कैंसर का इलाज तो है लेकिन वो इलाज बहुत अधिक महंगा है। इसमें जो इंजेक्शन्स लगते हैं, जो लेज़र थेरेपी होती है या फिर जो भी दवाइयाँ दी जाती हैं वो एक एक लाख रुपए की रहती हैं। तो इतना पैसा तो हर किसी के पास रहता नहीं है, इसीलिए क्या है जेनेरिक दवाइयों को बनाया गया है। अब कैंसर की ये जेनेरिक दवाई बन चुकी है। अब आपको पता होना चाहिए कि ये जेनेरिक दवाई का कॉन्सेप्ट क्या रहता है। देखिए, अगर कोई भी मेडिसिन है, अगर वो पेटेंट है तो क्या होगा, उसका जो प्राइस होगा वो वही मतलब कंपनी डिसाइड करेगी और वो काफ़ी महंगी होगी। जेनेरिक का मतलब होता है उसमें जो पेटेंट है उसको हटा दिया जाता है, तो फिर क्या हो जाए, क्या होता है, उसकी जो कॉस्ट होती है वो कम हो जाती है। तो I hope आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। तो याद रखिएगा जो पॉल्सो सी क्लेव है ये क्या है, ब्रेस्ट कैंसर के लिए जेनेरिक दवा बनाई गई है। ये बताया गया है कोशिकाओं की अनियमित वृद्धि 4 फरवरी और स्टडी ऑफ कैंसर ऑन्कोलॉजी कहलाती है।
नमस्ते वर्ल्ड खिलौना ब्रांड, जो नमस्ते वर्ल्ड खिलौना ब्रांड है ये कहाँ से लॉन्च किया गया है? हैदराबाद से लॉन्च किया गया है। और ये क्या करेगा, जो आत्मनिर्भर भारत है, आत्मनिर्भर भारत को बढ़ावा देने के लिए इस प्रकार का ब्रांड बनाया गया है। अभी कुछ दिन पहले मैंने आपको बताया था रिलायंस ने कुछ फूड फूड पैकेजिंग का जो फूड है वो मिलेगा, वो किस ब्रांड से मिलेगा ये आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूरी तरीके से ई गवर्नेंस मोड में शिफ्ट होने वाला देश का पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा बना है? अभी ई गवर्नेंस मोड क्या होता है? देखिए ई गवर्नेंस मोड का मतलब होता है जो भी वहाँ पर पूरा कामकाज होगा उसमें कागज़ का यूज़ नहीं किया जाएगा, उसकी जगह पे अब क्या होगा, सारा काम ऑनलाइन होगा। तो इस तरीके से पूरा ऑनलाइन काम करने वाला जो यूटी बना है वो बना है जम्मू एंड कश्मीर। तो आपको याद रखना है इससे क्या होगा, पर्यावरण प्रदूषण भी नहीं होगा और सबसे बड़ी बात जो होगी वो होगी कार्य में ट्रांसपेरेंसी आएगी। ट्रांसपेरेंसी, पारदर्शिता से क्या होगा, घोटाले नहीं हो पाएंगे, सारा कुछ जो डेटा रहेगा वो स्टोर रहेगा कि कितना ट्रांजैक्शन हुआ है, किस तरीके से आदान प्रदान हुआ है, पॉलिसी का इम्प्लीमेंटेशन हुआ है, तो उस सभी के लिए ई गवर्नेंस जो है वो काफ़ी हेल्पफुल रहता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लघु बैंक सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार, ऐसा कौन सा बैंक है जिसको लघु बैंक की श्रेणी में सबसे बेस्ट प्राइज मिला है? तो वो चुना गया है मर्केंटाइल बैंक लिमिटेड तमिलनाडु। ये तमिलनाडु का बैंक है जिसको लघु बैंक सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार से नामित किया गया है। हाल ही में कवि नीलमणि फूफन, नीलमणि फूफन जी का निधन हो गया है। ये काफ़ी चर्चित कवि रह चुके हैं। नीलमणि फूफन क्यों चर्चा में रहे थे? क्योंकि अभी इनको एक साल पहले ही छप्पनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। हमने कैसे याद किया था कि फूफा जी, हर शादी में फूफा जी रहते हैं तो उनको मनाना काफ़ी कठिन हो जाता है, ऐसा कुछ आप याद कर लीजिए। तो नीलमणि फूफन का निधन हो गया है, उनको क्या था, ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। और अब देखिए नीलमणि फूफन कितना औसम टाइप का नाम है, तो ये इससे याद रखिएगा आप कि इनका संबंध असम से था और अभी इनका निधन हो गया है। और जो संतावनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था वो किसको मिला था? तो वो हमने मोचा ही मोचा से याद किया था। तो ये दोनों नाम आपको याद रखने हैं। आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है कि 2022 का जो जल प्रबंधन, जल प्रबंधन की श्रेणी में पुरस्कार मिला था ये किस राज्य को मिला था? ये आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। कल का करंट अफेयर रिवाइज कर लेते हैं। परसों का करंट अफेयर है ये कि भारत द्वारा किस देश की नौसेना के साथ वरुण अभ्यास किया गया था? तो जो वरुण अभ्यास है वो किसके साथ किया गया था? फ्रांस के साथ किया गया था और ये नेवी की एक्सरसाइज थी। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि देश की आबादी 1961 के बाद कहाँ पर कम हुई है? तो चाइना में कम हुई है, तो इसको भी आपको याद रखना है।
जल्लीकट्टू त्यौहार कहाँ का त्यौहार है? तो ये तमिलनाडु मदुरई का त्यौहार है। भू हैकेथॉन स्टार्टअप कहाँ पर लॉन्च हुआ था? तो ये जितेंद्र जो मंत्री हैं जितेंद्र सिंह जी, उन्होंने लॉन्च किया था। प्रधानमंत्री जी द्वारा संसद खेल महाकुंभ का आयोजन उत्तर प्रदेश में यूपी में किया गया। फिर एक बुक थी Irfan the life in movies, इस बुक को किसने लिखा था? Shubhra Gupta. Critics choice award किसे मिला था? तो ये जो क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड है ये बेस्ट सॉन्ग के लिए मिला था नाटू नाटू, और ये किस मूवी का सॉन्ग है? तो ये आर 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 मूवी का सॉन्ग है। डब्ल्यू एच ओ ने एबोला वायरस की समाप्ति कहाँ पर घोषित की थी? तो ये युगांडा में घोषित की थी एबोला वायरस। और डॉपलर वेदर राडार नेटवर्क की घोषणा किस मंत्रालय ने की थी? तो पृथ्वी एवं विज्ञान मंत्रालय के द्वारा तीन जगह पे ये लॉन्च किया गया था। नील कुरुंजी का संबंध कहाँ से है? तो नील कुरुंजी का संबंध है वेस्टर्न घाट से, तो इसको भी आपको याद रखना है। तो ये आज का करंट अफेयर था। आई होप आपको ये करंट अफेयर अच्छा लगा होगा, इससे आपको कुछ जानकारी ज़रूर मिली होगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो please like share and subscribe. Thank you so much. पढ़ते रहिए, खुश रहिए। जय हिंद, जय भारत।